ये लोग सिर्फ यही कहते हैं ओ इंजीनियर मिर्जा कुटी के बच्चे तेरी पकाने वाली जगा में ये ड्रॉन घुस जाएगा कुटी के बच्चे बिलक रहे हैं बुक्स वहाँ पर अली मिर्जा की कतल के लिए पांच राक रुपे देने का ऐलान करते हैं अर्तगुल गासी ध्यान में आजाता होगा घोडे वाली टॉन बज रहे हैं बच्चों का को दूझ कि लाना चोड़ते अंडे कि लाना चोड़ते उस पर कोई बात नहीं हो रहे हैं शुक्रीय आदा गरता हूं मुफ्ति तारीक मसूत का कि सिर्केह दो ही मानते हैं हक और बादल पस इंजिनियर अली पाकिस्तान के कोई छोटा मोटा नाम नहीं रहा जिन से हर फिरके के लोग परेशान हो चुकी हैं और मौलवियो तुम लोग कान खोल के सुन लो तुम लोग भी सुन लोग तुम जो मर्जी कर लो मैंने पाकिस्तान नहीं छोड़ना जब तक के तुम्हारे आखरी फिरका प्रस कबर में नहीं चला जाता और मैं उसकी कबर पर यो विक्टी का निशान मना के नहीं खड़ा होता जब अली भाई के इल्मी एक्तलास के जवाबात दलाइल के साथ लोग नहीं दे पाते तो ये लोग सिर्फ यहीं कहते हैं यहां तक तो ठीक था लेकिन पीर अफजल कादरी ने एक ऐसा बयान दे दिया जिसने मेरे दिल और दिमाग को हिला कर रख दिया लेकिन उनके बयान से एक बात बड़ी साफ समझ में मुझे आ गई कि आतंगवादी कैसे तैयार किये जाती है उन्होंने बकायदा लोगों के सामने अली भाई के कतल का फत्वा दे दिया और यहां तक ये भी कहा ये फर्दे किफाया है फर्जे किफाया उसे कहते हैं यानि कौम के ओपर कोई हक हो अगर एक या चंद लोग उस काम को पूरा कर दें तो वो कौम से फर्ज हट जाता है यहां पर्चा भी हो इसके गिरिफ्तारी भी हो और इसको सजा मौत भी हो और हैरत की बात यहां है कि इस वक्त पाकिस्तान का बच्चा दूरा औरते जो रूटियों के लिए तरस रहें आटें के लिए तरस रहें बच्चे बिलक रहे हैं भूट से मौए पर अफजल कादरी अली मिर्जा की कटल के लिए पांच लाक रूपए देने का आइलान करते हैं यह वश्य उपनी जिजबा इमानी च मह जोंगा। सो फिशाद मैं एरान करता हूँ पबलिक को उभारने की कोशिश की थी और ये हमेशा यही कहते हैं कि कोई गाजी उठे और ये काम कर दे तुम्हारे हाँ तो में क्या है इनकी स्पोर्टियन को गतल कर दे अब जनरल बाजवा किसी स्थूर्ट में हमें काबने को बूल नहीं है इसलिए कि अब आपने जज़ू के खिलाफ निकलना है जज़ूंपर फर्दे जुर्माइब कर रहे हूं उसमें जब ये फस गए तो इन्होंने माफी मांगी कि हमाइद नहीं की जागी रिपोर्टर इन से सवाल पूछता है कि अगर आप कतल के लिए बोल रहे हैं अगर ये कतल की जिम्मेदारी आप पर आएगी तो तो उन्होंने कहां नहीं जो कतल करेगा जिम्मेदारी उसी पर आएगी खुद साफ निकलना चाहते हैं और अगर वो कतल जो होता है मिर्जा को कोई कतल कर दे दो कतल आप पर पढ़ जाता है तो कतल तो जो है ना जिसने करना है ना जी वो ही उसका जिम्मदार होगा और आम उसके माइती होंगे इन्शाला ताला और ये समझ आ गया कि किस तरह से आतंगवादी बनाया जाती है ऐसे ही फर्गजे कफाया हूरों के सपने दिखा कर गाजी गाजी कहकर लोगों को उपसाते हैं और पब्लिक भी ऐसी है अर्तगुल गाजी धियान में आ जाता होगा घोड़े वाली टोन बज रही है उस पर कोई बात नहीं हो रही है और ये इसलिए नहीं है इंजिनियर अली मिर्जा इन तमाम मौलानों को एक्सपोज कर देता है कि ये लोग चंदाए घटा करके खा जाते हैं इसलिए इन सारे फिरकोबादे के पेट में धर्द हो रही है बहुत साबाओं से महबबत है ना हजरत अमर हजरत अबुबकर अपना माल पूरा पूरा घर का माल दे दिया करते थे जब ऐसी कोई भुकमरी आती थी तुम लोग एक एक करोड़ दो दो करोड़ की गाड़ियों से चलती हो हजारों एकड़ के प्रोपरटी के मालिक हो कभी बेचो हमको बताया जाता है कि रसुल आलला चटाई पर बैठते थे तुम मरसिटीज पर क्यों बैठते हो और मैं शुक्रिया आदा करता हूँ मुफ्ती तारीक मुसूत का कि उन्होंने अक्तलाफ होने के बावजूद वीडियो बना के बताया कि ये फत्वा सही नहीं है मेरे बहुत सारे अक्तलाफ हैं अली भाई से लेकिन आज मैं खुद कहता हूँ ना मैं बावी ना मैं वावी मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी हली भाई आइ स्टैंड इव यू फिर के हम दो ही मानते हैं हक और बाते बस बाकि इल्मे एक तलाफ हमेशा रहेगा अल्ला आफिज धन्यो